वार्ता है। देखिए, देश प्रेमी पार्टियां, देश के हित के अंदर सोचने वाली पार्टियां, हिंदुत्व को लेकर जो पार्टियां हैं, उनको लगातार जो है उनको उनको प्रचार प्रसार को लेकर जो है आज़ादी नहीं दी जा रही। विशेषकर शिवसेना को लगातार कश्मीर जाने से रोका जा रहा है, हमें वहां पर राजनीतिक प्रचार और प्रसार नहीं करने दिया जा रहा। जबकि दूसरी तरफ जो देश के विरोधी बयानबाजी करते हैं, देशद्रोही पार्टियां हैं, विवादास्पद बयान देते हैं, जो शरारती तत्व हैं, उनको जो है खुली वहाँ पर कश्मीर के अंदर आज़ादी दी जा रही है। चाहे वो महबूबा मुफ्ती हों पीडीपी की, गुपकार अलायंस के नेता हों या हुर्रियत के नेता हों, उनके ऊपर जो है प्रचार तो किया जाता है उनको गिरफ्तारी करने का, मगर उनकी गिरफ्तारी नहीं की जा रही। एक तरफ तो हमारे प्रधानमंत्री जी माननीय नरेंद्र मोदी लगातार जो है जम्मू कश्मीर के अंदर जल्द से जल्द लोकतांत्रिक प्रक्रिया बहाल करने के जो है वादे करते हैं, संकेत देते हैं। हमारे माननीय उपराज्यपाल मनोज सिन्हा जी भी लगातार दावा करते हैं कि कश्मीर के हालातों में बहुत सुधार हुआ है, वहाँ अमन बहाली कायम हो चुकी है, बहुत जल्द लोकतांत्रिक प्रक्रिया बहाल कर दी जाएगी। मैं पूछना चाहता हूँ कि क्या ये लोकतांत्रिक प्रक्रिया राजनीतिक दलों के बिना बरकरार की जाएगी? क्या ये लोकतांत्रिक प्रक्रिया के अंदर सिर्फ बीजेपी ही हिस्सा लेगी? क्या शिवसेना उस एक राजनीतिक पार्टी है जिसको पूरा हक है जम्मू कश्मीर के अंदर अपनी पार्टी के प्रचार प्रसार करने का? जो हमारे लोकतांत्रिक और जो राजनीतिक अधिकार हैं उनका जो हनन हो रहा है, और बीते कल भी हमारे साथ ऐसा ही हुआ, हम जम्मू से यहाँ पर कूच किए कश्मीर के लिए, वहाँ अपनी पार्टी का प्रचार और प्रसार करने के लिए, मगर यहाँ पर हमें पठानकोट उधमपुर के पास हमें रोक लिया जाता है, वहाँ से आगे जाने की इजाज़त नहीं दी जाती, पुलिस बल का प्रयोग किया जाता है। मैं पूछना चाहता हूँ कि नया कश्मीर में क्या बदला है? 370 टूटे हुए दो साल से ज़्यादा का समय हो चुका है। सरकार लगातार यहाँ पर दावे कर रही है कि अब नया कश्मीर बन रहा है। क्या ये नया कश्मीर है जहाँ पर राजनीतिक दलों को, हिंदू पार्टियों को कश्मीर में जाने की इजाज़त नहीं है? नया कश्मीर हमें चाहिए जहाँ पर अमन बहाली हो। यहाँ पर जो है नया कश्मीर को लेकर जो दावे किए जा रहे हैं, मैं तमाम दावों को खोखला करार दूंगा।